नमस्कार, मैं मुकेश कुमार आपका स्वागत करता हूं। आज हम Geomorphology के भूआकृति विज्ञान के 10 महत्वपूर्ण क्वेश्चनों का अध्ययन करेंगे। ये यूजीसी नेट और कॉलेज लेक्चर एग्जाम के लिए उपयोगी हैं। साथ ही कहना चाहूँगा कि सभी अपने घर पर रहें, बेवजह बाहर ना निकलें और अपने आप को, परिवार को, समाज को और देश को वायरस से बचाएं। तो शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। आज का पहला क्वेश्चन है, भूआकृति विज्ञान का जनक किसे माना जाता है? तो इसमें कई बुक्स में दो आंसर इसमें आते हैं। पहला तो इसमें अल्ब्रेट पेंक, अल्ब्रेट पेंक हैं वो वाल्टर पेंक के पिता हैं, डब्ल्यू पेंक, जिन्होंने Geomorphology, अपरदन चक्कर, भूआकृतिक चक्कर प्रस्तुत किया था। और दूसरा है विलियम मॉरिस डेविस, इन्हें भी भूआकृति विज्ञान का जनक कहा जाता है। तो इसमें जो सही आंसर है वो विलियम मॉरिस डेविस है, उसे माना जाएगा। इसने जियोमॉर्फोलॉजिकल चक्कर, भूआकृतिक चक्कर की संकल्पना प्रस्तुत की थी। थोड़ा सा इसका विश्लेषण देख लेते हैं। ये देखिए, विलियम मॉरिस डेविस को भूआकृति विज्ञान का जनक माना जाता है। Physical geography, Lesser Antilles, coral reef problems ये इनके प्रमुख ग्रंथ हैं और उन्होंने अपरदन चक्कर की संकल्पना प्रस्तुत की और बताया कि स्थल रूप है वो संरचना, प्रक्रम और अवस्था का प्रतिफल है। तो ये जो संरचना है, प्रक्रम है और अवस्था है, इन तीनों को डेविस के त्रिकट भी कहते हैं। इसके अलावा उन्होंने शुष्क अपरदन चक्कर, हिमानी अपरदन चक्कर, समुद्री अपरदन चक्कर का प्रतिपादन भी किया था। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला दूसरा क्वेश्चन है, पुस्तकें हैं और लेखक हैं, उनका मिलान करना है। कौन कौन सी पुस्तकें हैं? इसमें एक तरफ पुस्तकें दी हैं और दूसरी तरफ उनके लेखक हैं और हमें सही मिलान करना है। Physiography, physical geography, central massif और क्रिश्चियन टोपोग्राफी, चार बुक्स हैं और आगे लेखक दिए हैं। तो फिजियोग्राफी है वो अल्ब्रेट फेंक की है, ये सही है बिल्कुल। Physical geography William Morris Davis की है, ये भी सही है। सेंट्रल मैसिफ बोलिक की है और क्रिश्चियन टोपोग्राफी कोस्मोस जो लेखक हुए थे उनकी पुस्तक है। तो ये सभी सुमेलित ही हैं। तो इसमें एक, दो, तीन और चार, ये पहला आंसर इसमें आएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर तीन, भूगर्भिक समय की खोज से संबंधित विद्वान कौन कौन से हैं? तो इसमें James Hutton, Charles Lyell, John Playfair और थानबरी चार ऑप्शन दिए हैं। इसमें पहला है केवल एक, जेम्स हटन, फिर चार्ल्स लेयल और जॉन प्लेफेयर तीनों, केवल चार और ये सभी। इसमें थानबरी है वो नहीं है, और बाकी जेम्स हटन, चार्ल्स लेयल और जॉन प्लेफेयर तो तीनों ही आ जाएंगे इसमें, एक, दो और तीन। जेम्स हटन ने एक रूपतावाद की संकल्पना का प्रतिपादन किया था, वो इसी से संबंधित है। चार्ल्स लेयल और जॉन प्लेफेयर इसके समर्थक थे। थोड़ा सा विश्लेषण देख लेते हैं आगे। ये देखिए यहाँ डिस्कवरी ऑफ टाइम, समय की खोज जेम्स हटन ने की थी, और साथ ही उसके जो साथी थे चार्ल्स लेयल और जॉन प्लेफेयर, जो उनकी विचारधारा का समर्थन किया था, जिसे हम एक रूपतावाद कहते हैं। आगे अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर चार, जुरासिक युग का नामकरण किसने किया था? जुरासिक युग का नामकरण है वो हम्बोल्ट ने किया था। हम्बोल्ट ने, ये थोड़ा सा विश्लेषण है इसका आगे दिया है, देखिए आगे। जुरासिक युग, जुरासिक युग हम्बोल्ट ने फ्रांस के जूरा पर्वतों के नाम पर इसका नामकरण किया था। फ्रांस में है जूरा पर्वत और उसी के नाम पे हम्बोल्ट ने इसको जुरासिक युग कहा था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पांच, वान डर ग्राट के अनुसार पृथ्वी के 2880 किलोमीटर गहराई से नीचे भू केंद्र तक के भाग को क्या कहते हैं? वान डर ग्राट ने पृथ्वी की तीन परतें बताई हैं, तो ये 2880 किलोमीटर की गहराई से केंद्र तक के भाग को हम गुरुमंडल कहते हैं, गुरुमंडल कहा जाता है इसके। ये देखिए, गुटनबर्ग व लिंक के मत का अनुसरण करते हुए वान डर ग्राट महोदय ने चार परतों के रूप में स्पष्ट किया है। एक जो परत है वो बाह्य परत है, उसके अलावा तीन परतें हैं। पृथ्वी के आंतरिक भाग को तीन भागों में बांटा है। एक परत जो बाहरी परत है उसको छोड़कर बाकी की तीन परतें हैं। इसमें पहली जो है लिथोस्फीयर है, और उसके बाद दूसरी है उत्ताप या मिश्रित मंडल पायरोस्फीयर है, ये 2880 किलोमीटर तक है। और इसके बाद तीसरी जो परत है वो जिसे हम गुरुमंडल कहते हैं, बैरिस्फेयर है, 2880 किलोमीटर से केंद्र तक। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भिन्न घनत्व वाले समान गहराई के स्तंभ, uniform depth with varying density. तो इस सिद्धांत के समर्थक विद्वान इसमें ये बताया है प्राट महोदय ने, लेकिन समर्थन भी किया है हेफोर्ड और बोवी ने। इसमें क्या बताया है, भिन्न घनत्व वाले समान गहराई के स्तंभ, भी पर्वत, पठार और मैदान एक गहराई के अंदर समान है, लेकिन उनका घनत्व अलग अलग है। क्षतिपूर्ति तल या समतोल तल के अंदर वो सभी समान रूप से डूबे हुए हैं और उसके ऊपर उनका घनत्व अलग अलग है। तो हेफोर्ड बोवी और प्राट ने भी इसका समर्थन किया है, प्राट की विचारधारा है। तो इसमें एक और तीन ये दूसरा आंसर आएगा। क्वेश्चन नंबर सात का देख लेते हैं। देखिए इसमें दिया है आगे, प्राट महोदय ने भिन्न घनत्व वाले समान गहराई के स्तंभ के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। आगे देखिए और इसका विवरण। हेफोर्ड बोवी ने भी इसी का अनुसरण किया है। विभिन्न स्थल रूपों का घनत्व उनकी ऊंचाई के अनुसार भिन्न भिन्न होता है। ये देखिए इसमें हेफोर्ड बोवी का एक और एक्सप्लेनेशन हम देख लेते हैं। संतुलन के संबंध में हेफोर्ड व बोवी द्वारा रखे गए विचार प्राट के विचारों से मेल खाते हैं। स्तंभों का घनत्व ऊंचाई के साथ भिन्न भिन्न होता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सात, समस्थिति से संबंधित एंटी रूट हाइपोथेसिस परिकल्पना किसने प्रस्तुत की? एंटी रूट, एक तो जड़ परिकल्पना होती है तो उससे विपरीत परिकल्पना, विपरीत जड़ परिकल्पना किसने प्रस्तुत की थी? तो ये डेली महोदय ने प्रस्तुत की थी, जबकि एरी की रूट हाइपोथेसिस है और डेली की एंटी रूट हाइपोथेसिस है। ये देखिए, एरी की मूल संकल्पना के विपरीत डेली महोदय ने प्रतिमूल संकल्पना एंटी रूट हाइपोथेसिस प्रस्तुत किया। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ, संकल्पना या सिद्धांत हैं और उनके विचारक हैं, हमें मिलान करना है। तो इसमें देखिए यहाँ पे महाद्वीपीय प्रवाह सिद्धांत सबसे पहले विचार टेलर महोदय ने दिए थे, बिल्कुल सही है। स्थल सेतु सिद्धांत है वो ग्रेगरी का है, बिल्कुल सही है। स्लाइडिंग कॉन्टिनेंट महाद्वीपीय फिसलन सिद्धांत डेली का है और कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट महाद्वीपीय प्रवाह सिद्धांत वेगनर का है। तो इसमें एक, दो, तीन और चार ये आंसर इसका रहेगा, दूसरा आएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर नौ, कारण और कथन वाला क्वेश्चन है। कथन है, वेगनर ने महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत द्वारा वलित पर्वतों की उत्पत्ति की व्याख्या की है, बिल्कुल सही है ये बात, ठीक है। कारण दिया है इसमें, वेगनर का मूल उद्देश्य जलवायु परिवर्तनों की व्याख्या करना था।
ये भी सही है, लेकिन ये दोनों संबंधित नहीं है, व्याख्या नहीं हो रही है एक दूसरे की। तो कारण और कथन सही है, एक दूसरे की व्याख्या नहीं करते। दूसरा आंसर आएगा इसमें। क्वेश्चन नंबर दस का देख लेते हैं। महाद्वीपीय विस्थापन से संबंधित सागरीय अतिक्रमण व निवर्तन काल से संबंधित विचार किसने प्रस्तुत किए? तो ये रेडियो एक्टिव जो सिद्धांत है जोली महोदय का, उससे संबंधित है। दूसरा आंसर आएगा इसमें। जोली का रेडियो एक्टिव सिद्धांत 1925 में the surface history of the earth में उन्होंने अपने सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। इसे तापीय चक्कर सिद्धांत भी कहते हैं। और आगे देख लेते हैं क्या बताया है। उन्होंने बताया था कि जो रेडियो एक्टिव पदार्थ होते हैं उनसे उष्मा है निकलती रहती है और उष्मा बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो इसके कारण क्या होता है, अधस्तर जब पूर्ण रूप से या आंशिक रूप से तरल हो जाता है, पिघल जाता है, तो घनत्व कम हो जाएगा। कम हो जाने से महाद्वीपीय खंडों के सीमा में डूबने के कारण महासागरीय जल है वो महाद्वीपीय किनारों पर अतिक्रमण करेगा। इसे महासागरीय अतिक्रमण काल कहते हैं। और ठीक इससे विपरीत स्थिति होगी वो निवर्तन काल की हो जाएगी। जब वापस वो उष्मा का क्षय होगा तो ठंडा हो जाएगा, तो पहले जैसी स्थिति हो जाएगी, तो उसको निवर्तन काल कहते हैं। तो तट के पास, समुद्र तट के पास जो तलछट होगा उसमें तलछट में मोड़ पड़ेगा, वलन पड़ेंगे, तो जिससे पर्वतों का निर्माण होगा। तो ये था जोली का रेडियो एक्टिव सिद्धांत। इसमें सागरीय निवर्तन काल, अतिक्रमण काल और निवर्तन काल कहते हैं। तो ये दस क्वेश्चन थे। कोशिश करूंगा कि हर रोज बेहतर दस क्वेश्चन मैं लेकर आऊं। ये क्वेश्चन है वो Geomorphology से संबंधित हैं और आरपीएससी स्कूल लेक्चरर में भी ये काम आएंगे, कॉलेज लेक्चरर में भी और यूजीसी नेट में भी। आशा करता हूँ आपको ये पसंद आए होंगे। अगर आपको पसंद आए हों तो आप इसको ज़रूर लाइक करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और फिर कहना चाहूँगा कि अपने घर पर रहें, तैयारी करते रहें।